नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो Divorce लेना होता है एक जो कपल होते हैं, तो क्या जब वो Divorce फाइल करते हैं तो उनको एक साल का इंतज़ार करना पड़ता है, या फिर कहें कि कईयों ने सुना होगा दो साल का इंतज़ार करना होता था या अभी भी करना होता है। तो इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ एक एक्ट आता है हमारे सामने, Divorce Act 1869, तो उसी एक्ट का एक सेक्शन है, उस सेक्शन को कहते हैं Section 10A। तो ये क्या होता है, क्योंकि ये Divorce से ही रिलेटेड है तो इसको भी हम बहुत अच्छे से जानने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं पीडीएफ के लिए बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अभी क्या हुआ था कि Kerala High Court के अंदर एक यंग कपल जो है, ये कहेंगे क्रिश्चियन कपल थे, वो गए। तो वो कपल जब क्रिश्चियन कपल गए हाई कोर्ट के अंदर, तो उन्होंने एक पिटीशन डाली थी इस बात के ऊपर कि भाई जब वो Divorce लेने के लिए फैमिली कोर्ट में गए थे तो उनको Divorce लेने के लिए कहा गया कि आप एक साल का इंतजार करना होगा आपको। तो भाई इस चीज़ को चैलेंज उन्होंने कर दिया हाई कोर्ट के अंदर कि भाई ये क्या बात है कि जब हस्बैंड और वाइफ दोनों नहीं चाहते उस शादी में रहने के लिए, क्योंकि अब उनको तकलीफ हो रही होगी उस शादी में, तो अब क्यों हमें ज़बरदस्ती एक साल का इंतजार करवाया जा रहा है। तो इस चीज़ को चैलेंज कर दिया हाई कोर्ट के अंदर। तो यहाँ पर जो एक विवाह-विच्छेद अधिनियम है, यानी कि Divorce Act 1869 का जो Section 10A है, जिसके तहत अगर कोई कपल आपसी सहमति से तलाक की याचिका दायर करता है तो उसको एक साल या उससे अधिक जो समय है उसके लिए उसको मतलब इंतजार करना पड़ता है। ये बोलते हैं कि आपने एप्लीकेशन डाली Divorce की, तो बोला जाएगा वहां से कि आप एक साल का इंतजार करिए, एक साल के बाद जो है वो आपको Divorce मिल पाएगा। अब इसके पीछे रीजन क्या है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो Kerala High Court ने कहा कि जो आप ये टाइम को बोल रहे हैं ना, ये मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है, ये Kerala High Court ने कहा। साथ ही साथ इसे असंवैधानिक भी बताया। और Kerala High Court ने केंद्र सरकार को ये सुझाव भी दिया कि आप जो विवाह संबंधी जो विवाद हैं, जिसमें पति पत्नी दोनों की कल्याण के लिए, उनके भलाई को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार को एक यूनिफॉर्म मैरिज कोड भी होनी चाहिए। यूनिफॉर्म मैरिज कोड का क्या मतलब हुआ? देखिए यूनिफॉर्म मैरिज कोड, यूनिफॉर्म यानी एक समान, भाई वो हर एक कम्युनिटी में लागू हो, जैसे कि हमारे यहाँ पर मुस्लिम, हिंदू, पारसी, क्रिश्चियन, ये तो हर एक कम्युनिटी की सेम मैरिज कोड भी यहाँ पर बनाया जाए, ताकि अगर उनको अपनी शादी में अलग होना है तो वो आसानी से हो भी पाए। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो हाई कोर्ट है उन्होंने Section 10A को हटाया क्यों, क्यों उसे रद्द किया। तो देखिए बहुत एक जेन्युइन पॉइंट जो मुझे लगा कि देखिए समान परिस्थिति है, मतलब कि एक हिंदू मुस्लिम या फिर सिख ईसाई, यहाँ पर मैं बात करूँ कि समान परिस्थिति है और अलग-अलग समुदायों की बात हो रही है, तो यहाँ पर जो ये अलग, ये जो सेक्शन टेन है, टेन ए है, ये अलग-अलग ढंग से बिहेव करता है, यानी कि किसी को कम मोहलत दे देगा, किसी को ज़्यादा मोहलत दे देगा, किसी के लिए सही रहेगा, किसी के लिए सही नहीं रहेगा। तो यहाँ पर एक डिस्क्रिमिनेशन हमारे सामने आता है, जबकि भाई दोनों ही सर्कमस्टांसेस है, दोनों ही शादी में, मतलब कि एक ए कपल है, एक बी कपल है, ये भी अलग होना चाहता है, दोनों की कंडीशन सेम है, बी कपल ये भी अलग होना चाहता है, ये भी कंडीशन सेम है, लेकिन ये दूसरी कम्युनिटी से आता है, ये दूसरी कम्युनिटी से आता है, तो यहाँ पर टेन ए इनके ऊपर अलग-अलग लागू हो जाएगा, जिससे क्या होगा कि एक तरीके से भेदभाव हो रहा है इन दोनों के साथ। तो एक तो ये सब चीज़ हुई जो हाई कोर्ट ने कहा कि ये एक भेदभावपूर्ण है। अब भले ही जो विधायिका है, वही कानून है, उन्होंने एक अच्छे उद्देश्य से लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कि भाई ये बनाया था कि एक साल के लिए आपको दो साल के लिए वेट करना होगा, लेकिन इसको प्रभावी ढंग से वो इस मतलब कि जो व्यक्ति हैं उनकी रक्षा तो कर नहीं पाए, साथ ही साथ उनकी कहीं ना कहीं स्वतंत्रता भी छीनी जा रही है। अब स्वतंत्रता न्याय मांगने की जो संबंधी अधिकार है वो खतरे में आ गए। देखिए वैधानिक प्रावधानों द्वारा जो प्रभावित किए गए जो न्यायिक उपचारों का अधिकार मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। जो हमारे यहाँ पर राइट टू लाइफ है उसके अंदर न्यायिक उपचार ये उसके अंतर्गत आता है। तो ये हो गया हमारे सामने क्यों रद्द वो करना चाहते हैं। अब विवाह-विच्छेद अधिनियम 1869 के जो सेक्शन टेन ए है उसके कुछ एक हम सोर्सेज बता देते हैं कि कहाँ पर इनको पावर मिलती है, कहाँ कहाँ से ये सब चीज़ें ली गई हैं। तो देखिए एक साल का जो समय का जो निर्धारण संबंधी जो जानकारी है वो कहाँ से मिली, एक तो विशेष विवाह अधिनियम की जो सेक्शन है 28 का ए वन, एक हिंदू विवाह अधिनियम की जो सेक्शन है थर्टीन बी का वन, एक पारसी विवाह और Divorce Act आता है हमारे सामने जिसके अंदर धारा यानी सेक्शन थर्टी टू बी का वन, इन सब में मिलती है। देखिए पहले भारतीय विवाह-विच्छेद अधिनियम की जो धारा टेन ए के तहत जो थी, अगर तलाक लेना चाहते हैं तो आवेदन यानी एप्लीकेशन किसी ने डाली तो पहले ये दो साल की उनकी प्रतीक्षा करना पड़ता था, दो साल के लिए सम-, समय लेना पड़ता था। ये उस समय भी Kerala High Court में इसको चैलेंज किया गया था। एक केस था इसके अंदर Soumya N Thomas versus the Union of India दो हज़ार दस। इसमें Kerala High Court ने कहा कि दस ए यानी टेन ए के तहत आप ये दो साल के जो न्यूनतम आपने कहा है ना कि वेट करना पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं आप किसी के ऊपर दमनकारी नीति अपना रहे हो, उसको दबा रहे हो, उनके ऊपर जबरदस्ती ये चीजें लागू कर रहे हो, तो इसे दो साल ना होकर इसे एक साल होना चाहिए। ये दो हज़ार दस में Kerala High Court ने बोल दिया था। अब एक हमारे सामने आता है मानव अधिकार, आपने सुना होगा universe, universal declaration of human rights, उनका एक आर्टिकल है एट, उन्होंने ये घोषणा की है कि संविधान और कानून द्वारा जो मौलिक अधिकार का उल्लंघन करने वाले जो भी काम है अब भाई उनके लिए भाई कोई भी ऐसा कानून बन गया है जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर रहा है, तो अब वहां पर एक सक्षम राष्ट्रीय न्यायाधिकरण द्वारा सभी के लिए प्रभावी उपचार का एक अधिकार है, मतलब कि उनको इफेक्टिव रेमेडी उनको मिलनी चाहिए, ये उनका अधिकार बनता है। ये बात बोली गई है मानव अधिकार सर्व, सार्वभौम घोषणा के द्वारा, और उसके आर्टिकल 8 में यह बात लिखी गई है। अब इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं कि जो इतनी पैरवी कर रहा है अब ये कौन है। देखिए, universal declaration of human right जो है वो मानव अधिकारों का एक इतिहास के एक जो कहते हैं ना कि माइलस्टोन, मील का पत्थर, यानी बहुत इंपॉर्टेंट काम हुआ था जब ये चीज़ बनी थी। दिसंबर 1948 के अंदर पेरिस में मानवाधिकार दिवस के दौरान संयुक्त राष्ट्र महासभा, महासभा द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। प्रत्येक साल की 10 दिसंबर को दुनिया भर में मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसने पहली बार मौलिक अधिकारों को एक यूनिवर्सल रूप में संरक्षित करने का मतलब कि जो आपको मौलिक अधिकार, जो fundamental राइट दिए गए हैं वो यूनिवर्सल हैं, ये इसने घोषणा कर दी थी। प्रत्येक व्यक्ति भाई ये जो घोषणा की है उन सबको अधिकार प्राप्त होंगे, भले ही वो किसी भी जाति, किसी भी लिंग, भाषा, राजनीति, अन्य राय, किसी भी तरीके से वो आता हो, ऐसा नहीं है कि उससे उसका अधिकार छीना जाए। सभी मनुष्य जब, जो गरिमा और अधिकारों के संदर्भ में स्वतंत्रता एवं समान पैदा होते हैं, वे तर्क और विवेक से संपन्न हैं और उन्हें भाईचारे की भावना से एक दूसरे के प्रति कार्य करना चाहिए। तो ये हो गया आपके सामने universal declaration of human rights, इसके बारे में आपको जान लेना चाहिए था। अब निष्कर्ष क्या निकला, देखिए तलाक के संदर्भ में जो आवेदन के लिए अनिवार्य एक साल की जो समय है, अवधि जो है, उसके पीछे मूल उद्देश्य है मूल रूप से भाई दो जोड़े हैं, उन्होंने एकदम से ताव में आके फैसला ले लिया कि भैया हम तलाक लेना चाहते हैं, दोनों ही तलाक लेने के लिए वो मतलब साइन कर देते हैं, कोर्ट पहुंच जाते हैं। तो क्या होता है कि ये सरकार ने या फिर कहीं की कानून है, उन्होंने भाई पारिवारिक संस्कृति को समझने के लिए समय देने के लिए, भाई आप आए हो, आपको परेशानी थी, कहीं आपने ताव में आके तो फैसला नहीं ले लिया, भाई आपने तलाक तो हो गया लेकिन बाद में आप पछता रहे हो, तो कहीं ना कहीं वो एक साल इसलिए दिया गया था। यहाँ पर एक साल के बाद या फिर कहीं कि दो साल इसलिए दिया जाता था, लेकिन एक साल घटा दी, एक साल कम कर दिया गया। अब जरूरी नहीं ना कि भाई हर एक कपल इसी इंटेंशन से आया कि भैया उन्होंने बहुत जल्दी फैसला ले लिया और वो तलाक लेना चाहते हैं। हर एक के जो सर्कमस्टेंसेस है वो अलग-अलग हो सकते हैं। कोई एक दूसरे के शादी में खुश नहीं है, भाई उनकी अब शादी जो यानी कि जो मैरिटल Relationship है वो टॉक्सिक हो चुकी है, उनके अंदर बहुत जहर घुल चुका है, वो एक दूसरे को देखना भी नहीं चाहते, बात नहीं करना चाहते, रहना नहीं चाहते। तो आप उनको ये थोड़ा ना बोलोगे कि आप एक साल के लिए वेट कर लीजिए, भाई एक साल उनको आगे भी तो बढ़ना है, कहीं उसी चीज़ में वो अटके रह जाए। तो केरला उच्च न्यायालय द्वारा मूल रूप से उन जोड़ों के गरिमापूर्ण जीवन के अधिकार को संरक्षित करने का जो प्रयास कर रहा है कि अपने वैवाहिक जीवन में गंभीर कठिनाइयों का सामना कर रहा है। भाई कहीं ना कहीं उनको एक तरीके से राहत दी है कि आप अलग होना चाहते थे, आप दोनों ही अलग होना चाहते थे, अब आप खुश नहीं हैं, तो चलिए भाई आप आगे आइए, हम आपको यहाँ पर एक सम्मानपूर्ण जीवन प्रदान मतलब कि देते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है Kerala High Court के द्वारा की गई हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो एक छोटा सा टॉपिक था, क्या एक साल का वेट करना होगा या दो साल का, ये सब चीज़ें आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching.